असलाम अलेकों फ्रेंट्स आज की वीडियो बात करें वाले हैं कि हम एवैस एडिट्स की तरह वीडियो एडिट कैसे कर सकते हैं यह जो कलर गेडिंग आप देख रहे हैं यह बहुत ही ओसम कलर गेडिंग है तो वीडियो का एंट तक देखना बिल्कुल इजी मैथड में आप ठ्राइना ओक्र क्लिक कर देना को अगर पहली मरतवा यूज़ कर रहें तो यह आप से अलाओ मांगेगा तो आपने यहां पर प्रिमीशन देने के यहां से अपने वीडियो को सिलिट कर लेना जो वीडियो आपने यहां पर एड करने होगी ठीक है इसको आपने सेलट को टू पर रख देता हूं ठीक है और यह नाइट वोड़ वगर इसको आपने बिल्कुल नहीं चेड़ना जी आपने आटो के उप्शन पे क्लिक कर देना है इसके आप जैसे पर क्लिक करेंगा यहां पे कुछ प्रोसेसिंग होगी थोड़ी सी ठीक है फिर उसके बद जो आप पी वीडियो है यह आप gearण के रेडिय करेंगे उसके बाद आपने यहवाली सेटिंग आपने इसकी जरूर कर ले जब आप इसको AI से रिपेयर कर लें ठीक है उसके बाद आपने यह वहला जो सेंटर वाला आप्शन है ठीक है इससे आप इसन कीAK वहाला हमने यहां से एक्सपोर्ट करने ठीक है तो इसको एक्सपोर्ट करने के लिए वैसे आप यहां पर भी कलिक कर सकते हैं ठीक है नीचे आपने आफटर वाले रिजल्ट पर कलिक करने ठीक है इसके उपर आपने क्लिक करना है और यहां से उपर सेफ वाले बटन पे कलिक कर देने है ताकि जो आपका आफटर का रेزल्ट है वो यहां से सेव हो जाए ठीक है तो यह यहांपे सेव हो चुक है यहांपे कर रहें कंटिन्यू करेंगे कंटिन्यू करेंगे तो हम दुबारा कोई और हमसे वीडियो मांगे का ठीक है कोई और अगर आप एडिट करना चाहते हैं तो अब बढ़ते हैं हमारी आलाइट मोशन करने तो अपने नीचे प्लस वाला इकन पर कली करने और यहां से इसके बाद आपने इफेक्ट वाले ऑप्शन पर क्ली करने है यहां सबसे बहले copy background का effect apply कर देना फिर add effect पे क्लिए करना है और उसके बाद आपने Gaussian blur का effect apply करना है और इसकी जो setting है वो आपने तक्रीबन 400 पे रख देनी है ठीक है तो इसकी setting आपने 400 कर देनी है और उसके बाद सिंपल बैक आ जाना है दुबारा add effect पे क्लिए करने और यहां से आपने exposure and gamma इसको select करने और add effect पे दुबारा से क्लिए करने यहां पे आपने saturation and vibrance को select कर लेने ठीक है तो उसके बाद आपने जो सिंपल बैक आजाने बैक आने कबाद exposure वाले saturation and vibrance को option पे क्लिक करने और यहां से जो इसकी saturation है वह आपने कुछ इस टाइब से कम करने ठीक है यहां पर मैं इसको 30 कर देता हूं माइनस में उसके बाद आपने सिंपल बैक आजाने हैं यहां से blending and opacity के option पे क्लिक करने डिफरेंस मैंने कबाद इसको कर देने सब्ट्रैक ठीक है सब्ट्रैक करने कबाद आप देख सकते कुछ इस टाइब कर इसका इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा यहां से मैं इसको अगे लेके जाता है तो यहां प पर इसको इसकी जो लाइटिंग है ठीक है यानि ओफ साइट माइनस में 0.05 रख देना ठीक है इतना रखने को आपने फ्रेंट सिंपल यहां पर बैक आ जाने और यहां से मैं इसकी थोड़ी सी ब्राइटनेस बढ़ा दू मिया खुद को नजर नहीं आ रहा ठीक है और उसक सब्सक्राइब पहने पाड़ तो इसको कर लेना ऑवर ले और ले कर लेगा और कुछ स्टाइब का इंटरफेस आज आजेगा आपके सामने ठीक है यहां पर आप देख सकते हैं अपनी वीडियो की वालिटी ठीक है तो यहां पर देख सकते हैं अगर थोड़ी सी और कर देना है लेकिन इससे लाइटिंग ज्यादा हो जाएगी अगर आपकी वीडियो की क्वालिटी डल है तो आप यह वाला स्टेप कर सकते हैं यहां से कुछ भी कर सकते हैं तो यहां से कुछ भी कर सकते हैं तो यहां से इसको इस तरह से खत्म कर देता हूं ठीक है यहां से दे बत यहां पर आपको बतादो ठीक है यहां पर आपने फस्ट वले इस लेए के ओपर कली करने इफ़क्ट वाले उप्षिंप अच्छी करना एड़ आपक्त वीजिए करने लेड़ आपक्त ज्यादा हो जाएगी ठीक है वैसे आपकी मरदी आप आड़ करना चाहें या ना करें जो भी आपकी मर्दी ठीक है डिसक्रिक्शन में आपको एक्जिनल फाइल का भी लिंक मिल जाएगा वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं तो इसके बाद अपने फ्रेंड्स जो भी एफेक्ट एड़ करने वह आप अपनी मर्दी से एड़ कर सक सब्सक्राइब करना मैं मिल तो आप से नेक्स वीडियो में तब तक के लिए अलाहाफीज